Sample paper 2023 question number 10. If sine A is half then the value of sec A is. इस क्वेश्चन को हम दो तरीके से कर सकते हैं। अगर तो आपको टेबल याद है और नेचुरली आप टेंथ क्लास का पेपर देने जा रहे हैं तो टेबल तो आपको याद होगा ही। तो अगर साइन ए हाफ है तो एंगल क्या होगा? हाफ कब होता है? एंगल ए थर्टी डिग्रीज होगा तब हाफ होगा। अगर साइन ए हाफ है तो एंगल ए थर्टी डिग्रीज है और चूंकि हमें सेक ए निकालना है तो वो सेक ऑफ थर्टी डिग्रीज हो जाएगा। तो हम जानते हैं सेक कॉस का रेसिप्रोकल होता है और कॉस थर्टी की value root three divided by two होती है, तो टू ऊपर चला जाएगा, तो हमारे पास sec A two divided by root three आ जाएगा। लेकिन अगर आपको ये वैल्यूज़ याद नहीं है तो आप ट्रायंगल बना के भी कर सकते हैं, क्योंकि हमें साइन ए हाफ दिया गया है तो आप इसे ए समझ लीजिए और B C, this is right angle. क्योंकि साइन होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, सो ये वन है और ये टू है। हम ए सी निकाल सकते हैं पाइथागोरस थ्योरम से, which is hypotenuse square minus perpendicular square. तो two square minus one square, four minus one, three, और ए सी आ जाएगा रूट थ्री, सो ये बन गया रूट थ्री। अब सेक ए क्या होता है? सेक ए होता है हाइपोटेन्यूज अपॉन बेस, यानी two divided by root three. तो इस तरह से भी आप सेक ए को निकाल सकते हैं। So A option is the right answer.